चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। दिल्ली की द्वारका विधानसभा, जहां के विधायक हैं आदर्श शास्त्री, aam aadmi party से आते हैं। इस विधानसभा में पिछले तकरीबन पौने पाँच साल में कितना विकास कार्य हुआ, यह सब आपने पिछली न्यूज़ की मार्फत अवश्य देखा होगा। तमाम जो विकास कार्य हैं उनके चलते जो विधानसभा की हालत है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है। लोगों के घरों पे पानी की पाइपलाइन के ज़रिए शुद्ध पेयजल की जगह सीवर का पानी पहुंचा है। हमारे साथ मौजूद हैं प्रद्युम्न राजपूत, जो पूर्व विधायक हैं, द्वारका विधानसभा से दो बार विधायक रहे हैं। प्रद्युम्न जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लोगों के घरों पे सीवर का पानी पहुंचता है, बावजूद इसके दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दावा करते हैं कि दिल्ली दिल्ली जल बोर्ड का जो पानी है साफ है, पीने लायक है, और इस मुद्दे पे केंद्र सरकार को चुनौती देते हैं। किस तरह से देखते हैं आप इसे?
पानी सभी जगह गंदा आ रहा है। पिछले दिनों पानी के जो सैंपल पाए गए वो सारे के सारे सैंपल फेल हुए और मेरे यहाँ द्वारका विधानसभा के अंदर भी जगह जगह पानी गंदा आ रहा है। लोगों की शिकायतें हैं और लोग उस पानी को पी नहीं सकते हैं। एक तरफ ये पानी फ्री होने का दावा करते हैं, लोग उसको आ, पानी को किसी भी यूज़ में नहीं ले सकते और पानी लोग बाज़ार से मंगा करके पी रहे हैं। कहने को पानी फ्री आ रहा है लेकिन लोगों को पैसा जेब से खर्च करना पड़ रहा है। और ये पानी गंदा जो आता है इसकी वजह एक ही है कि सीवर की जो लाइनें हैं वो सब जगह मिक्स हैं। मैंने अपने टाइम के अंदर लगभग सौ करोड़ की योजना का सीवर का काम शुरू कराया था और इसलिए शुरू कराया था कि ताकि नई लाइन डलेंगी और ये काम दो साल के अंदर पूरा हो जाना चाहिए था। और उसके अंदर ये था कि पानी की लाइन और सीवर की लाइन जब मिक्स नहीं होंगी तो पानी गंदा नहीं आएगा। लेकिन ये काम दो साल में इन्होंने नहीं किया, क्योंकि जब एरिया में आएंगे नहीं, जाएंगे नहीं, बैठेंगे नहीं तो कहाँ से काम होंगे। तो ये उस काम नहीं करा पाए, बहुत काम लेट हो गया। और साथ ही साथ इनके अंदर जहाँ काम भी हुआ है वहाँ सड़कें खुदी पड़ी हैं। उसके अंदर लगभग चालीस करोड़ रुपए का फंड ऐसा था जिनसे सड़कें बननी थी। तो मैंने अपने समय में ये सोचा था कि ये सीवर का काम और सारी सड़कों का काम कंप्लीट हो जाएगा, पर ये लोग यहाँ नज़र ही नहीं आते, यहाँ पर बैठते नहीं हैं। मेरी जानकारी के मुताबिक तो पंद्रह दिन में आगे, महीने में आगे, शाम को आगे, जब सब चीज़ों को देखेंगे नहीं तो सब कैसे होगा। और मैं आपको जानकारी दे दूं, उसके अंदर ऐसी व्यवस्था थी कि जो सीवर डलेगा, जिनके कनेक्शन टूटेंगे उनको जल बोर्ड करवा के देगा। लेकिन पिछले दिनों सब लोगों को दस दस हज़ार रुपया, पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपया खर्च करना पड़ा है, लोगों की जेब से गया है ये। और आज तक उसका खामियाजा यहाँ के लोग भुगत रहे हैं। गंदा पानी मिक्स हो रहा है, लोग बीमार पड़ रहे हैं, लोगों को बीमारियाँ हो रही हैं।
प्रद्युमन जी, क्या लगता है इस सब के पीछे, चूँकि विकास की जो रफ्तार है वो धीमी है, दूसरे विकास जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रहा, क्या विधायक जो वर्तमान विधायक हैं उनकी कार्यशैली जो है वो इसके लिए उत्तरदायी है, या फिर आप मानते हैं कि उनकी अनुपस्थिति जो है वो इसके लिए उत्तरदायी है, अथवा आप मानते हैं कि विधायकों की जो संख्या है द्वारका विधानसभा में वो कई है, चूँकि जब लोगों से पूछा जाता है तो कई अन्य लोगों के नाम वो विधायक के तौर पे लेते हैं, क्या वजह मानते हैं आप?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इन अनोत जो हमारी कॉलोनियाँ हैं, इन कॉलोनियों में समस्याएँ हैं। ये जनकपुरी जैसी कॉलोनी नहीं है कि जहाँ समस्या नहीं है, समस्याएँ हैं और लोगों की समस्याओं के लिए जब लोगों के बीच में नहीं रहोगे आपको पता ही नहीं लगेगा। जब आप अपने एरिया में बैठोगे तभी तो पता लगेगा समस्या क्या है। मैंने अपने समय में लगभग चार जगह दफ्तर खोल के रखे थे। मैं चार जगह बैठता था, लोगों से मिलता था, लोगों से बात करता था और इस तरह की मीटिंगें समय समय पे मैं कराया करता था। तो मुझे पता रहता था, मैं काम भी बताता था, उन काम को फिर मॉनिटरिंग भी करता था, मैं टच में भी रहता था, तब जा कर के वो काम होते थे। जब आप आओगे नहीं तो आपको इलाके की परेशानियाँ क्या पता लगेंगी। या आपने आपने दफ्तर के अंदर आपने कुछ लोगों को वैसी जिम्मेवारी दे दी, उनको कोई मतलब नहीं है, जिम्मेवारी आपकी आपने ली है तो आपको ये काम करने चाहिए, टाइम देना चाहिए। और जब इलाके के अंदर समस्या से नहीं जुड़ेंगे तो लोगों की समस्या नहीं पता लगेगी तो दूर क्या कराओगे आप।
आज द्वारका विधानसभा में एक अजीब वाकया हुआ। आ, कुछ कुछ रोज पहले बीएसईएस के द्वारा एक गड्ढा खोदा गया दुर्गा पार्क इलाके में, और वहाँ सीवर का जो पानी है आ, वो किसी भी तरीके से वहाँ पहुँचा, या तो नीचे पाइपलाइन उन, उनके द्वारा टूट गई कार्य करते वक्त, या कुछ और उसकी वजह रही होगी, तो वहाँ पूरा एक बड़ा गड्ढा हुआ और तकरीबन 10 फीट नीचे जो है जाके कई फीट उसमें पानी जमा है। बदबू से लोग परेशान हैं, लोगों के मकान जो है वो गिरने से वहाँ खतरा उत्पन्न हो सकता है। साथ ही एक बच्चा, जो छोटा बच्चा है, वो वहाँ गिरने से बचा और इस दौरान एक जो महिला है बुजुर्ग, उनको चोट आई। क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मेरी जानकारी में आया है वो, मेरे हिसाब से तो बहुत दुखद बात है ये और बहुत चिंताजनक बात है। इतना चौड़ा गड्ढा लंबा छोड़ के छोड़ दिया है वहाँ पर, कोई भी हादसा हो सकता है। जैसे कि आपने ही बताया और मेरे को भी जानकारी मिली, उस बच्चे के साथ अगर छोटा बच्चा उस गहरे गड्ढे में गिर जाता तो क्या होता, जान को कितना जोखिम है। और उसके बाद कोई भी किसी के साथ भी अनहोनी घटना हो उससे पहले इसका जो है फटाफट निदान होना चाहिए, काम कराना चाहिए। और माता जी को भी उनको जो मुझे जानकारी मिली कि हाथ में चोट लगी है, मैं इस, मैं ये समझता हूँ कि लापरवाही की इंतहा है।
जी, एक अंत में सवाल लेता हूँ। न सिर्फ चोट लगी और न सिर्फ इस तरह के हालात हैं, बल्कि जो वहाँ के लोगों के द्वारा बताया गया, स्थानीय लोगों के द्वारा बताया गया कि कोई भी जो विभाग है वो जिम्मेवारी लेने को तैयार नहीं है। बीएसईएस उसकी जिम्मेवारी लेने को तैयार नहीं है, दिल्ली जल बोर्ड उसकी जिम्मेवारी लेने को तैयार नहीं है, इवन जो विधायक जी का ऑफिस है वो उसकी जिम्मेवारी लेने को तैयार नहीं है। इसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं तो इसको इस ढंग से लूँगा कि जब यहाँ जो विधायक हैं, जो भी डिपार्टमेंट है उन सब अधिकारियों को बुलाएं, सबको काम बताएं, काम करवाएं आपस में, और जिसकी भी जिम्मेवारी उसको सौंपें और करवा के दें। किसी की तो जिम्मेवारी है ही है ना, आखिरकार ही है। और उसके बाद अगर कोई घटना हो जाएगी फिर क्या होगा, दुर्घटना कोई घट गई तो क्या होगा।
तो इस, इस बात का इंतज़ार किया जा रहा है कि दुर्घटना कोई हो जाए तो अफसरों को बुलाना चाहिए। मुझे तो लगता है शायद इस घट इस घटना का भी नहीं पता होगा उनको और इस गड्ढे का भी नहीं पता होगा जी गड्ढा खुदा हुआ है। कोई एरिया में आएगा तभी तो पता लगेगा, तभी तो काम होंगे।
माने आप मानते हैं कि aam aadmi party की सरकार भले ही है लेकिन आम आदमी की शायद परवाह नहीं है।
आम आदमी की परवाह नहीं है बिल्कुल भी।
प्रद्युम्न राजपूत, पूर्व विधायक, bhartiy janta party, द्वारका विधानसभा, साफ तौर पे मानते हैं कि पानी की जो समस्याएं हैं वो कार्यशैली की वजह से हैं, चूँकि विधायक की जो कार्यशैली है वो निसंदेह उचित नहीं कही जा सकती, चूँकि अनुपस्थित रहना लगातार विधानसभा में ये एक बड़ा सवाल है। न सिर्फ प्रद्युम्न राजपूत के ऐसे आरोप हैं बल्कि द्वारका की जो जनता है उसका भी यही मानना है। आगे चुनावों में क्या कुछ होगा, किस तरह से जो मत हैं aam aadmi party को मिलेंगे या फिर दोबारा से bhartiy janta party यहाँ से अपना परचम लहराएगी, यह देखने वाली बात होगी। सहयोगी विजय त्यागी के साथ मैं anant kaushik. चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।